और 10 दिन से क्रिएटिन यूज कर रहा हूं, बॉडी दिख ही नहीं रही है।
ये तो तुमसे ज्यादा है।
कोई ब्रह्मास्त्र नहीं है, ध्यान देना पड़ेगा जिससे कि आपका मसल भी बढ़ेगा। अगर मसल ही नहीं होगा तो क्रिएटिन को कहां स्टोर करोगे आप? ओके, इस वीडियो में हम तीन क्वेश्चंस की बात करेंगे। सबसे पहला है कि भैया मुझे अभी एक मंथ कंप्लीट हुआ है जिम में और 10 दिन से क्रिएटिन यूज कर रहा हूं, बॉडी दिख ही नहीं रही है। ऐसा लग रहा है कि क्रिएटिन खाया है मगर बॉडी में लग नहीं रहा है। <laughs> अरे भैया ये कोई बाइक का इंजन नहीं है कि चाबी घुमाई, स्टार्ट किया और इंजन और आपकी बाइक चलने के लिए रेडी। ठीक है, ये क्रिएटिन है, थोड़ा सा टाइम लगता है इसको बॉडी में सेचुरेट होने के लिए। और ध्यान रखना है, क्रिएटिन सिर्फ आपकी बॉडी में पावर बढ़ाएगा और पानी को होल्ड करने का काम करेगा, लेकिन यहां पर आपको अपनी बाकी की डाइट पर और प्रॉपर मसल डैमेज पर और रिकवरी पर ध्यान देना पड़ेगा, जिससे कि आपका मसल भी बढ़ेगा। अगर मसल ही नहीं होगा तो क्रिएटिन को कहां स्टोर करोगे आप, किसका साइज बढ़ाओगे आप, क्योंकि पानी तो उसी में स्टोर होना है ना। तो आपको बाकी की चीजों का भी ध्यान रखना है। और ये सब डिटेल मैटर आपका एक ट्रेनर अच्छे से जानता होगा। सो आप किसी ट्रेनर के अंडर रहो तो बेस्ट है। अगर ये सब कुछ आप एक नॉर्मल वाला काम मत करो। और वो क्या है, किसी बिगिनर ने जिम ज्वाइन करी, पांच सौ रुपए दिए और एक ब्रह्मास्त्र खरीदा, आइसोलेट प्रोटीन, ठीक है, और एक क्रिएटिन ले लिया, बस। अब क्या है, अब उनको कोई जॉन सीना बनने से रोक तो नहीं ना सकता है। और वो ये सोचते हैं कि क्रिएटिन और प्रोटीन के अलावा और भी कुछ हमने अपने स्टैक में शामिल कर लिया, जैसे मल्टीविटामिन, फिश ऑयल या प्री वर्कआउट, तो अब तो भैया रोनी कोलमैन को हरा के ही रहेंगे ये। कईयों का तो ये कहना होता है कि हम नाइन टाइम मिस्टर ओलंपिया बन जाएंगे ये सब स्टैक लेने के बाद, मगर ट्रेनिंग नहीं। ट्रेनिंग तो फालतू लोग लेते हैं, ये तो YouTube पे ज्ञान मिल तो रहा है। अब यहाँ पर बहुत से लोग बोलेंगे कि भैया चलो अब जब ट्रेनर की आप बोलते ही हो तो आप ये क्वेश्चंस क्यों सॉल्व करते हो? सही बात है। अब देखो ये क्वेश्चन इसलिए सॉल्व करता हूं कि कई लोग गांव में रहते हैं, गांव में कोई ट्रेनर नहीं होता, ठीक है, जैसे तैसे वो अपनी जिम कर रहे होते हैं। अब रहती है उनकी गाइडेंस की जरूरत, तो इस तरीके से मैं पूरी करता हूं। लेकिन अगर यहाँ पर आपको एक सही ट्रेनर मिल रहे हैं, सही ट्रेनर क्या, इंडिया में बहुत बड़े एक से एक ट्रेनर है, ऐसा नहीं है कि आपको कोई जिम खराब लग रही है तो उसमें ट्रेनर भी खराब होगा, नहीं, वो तो जस्ट एक इक्विपमेंट्स होते हैं। अगर ट्रेनर में बात है तो आपके उन्हीं नॉर्मल इक्विपमेंट्स में बॉडी शानदार बनवा देगा, ठीक है। तो आपको इन सब बातों का ध्यान रखना है देव। और बात करते हैं हम दूसरे क्वेश्चन की कि सर क्रिएटिन पाउडर को मैं मिश्री में मिलाकर पी सकता हूं क्या? मिश्री <laughs> देखो आपने देखा होगा कि मेरी सौ से ऊपर वीडियो हो चुकी है क्रिएटिन से रिलेटेड, उनमें आपने इन सब फालतू के क्वेश्चंस पूछ पूछ के, आ, मैं सब फालतू तो नहीं बोलूंगा, कुछ को मैं काम का भी बोलूंगा जो आपकी फिटनेस जर्नी में प्रॉब्लम दे सकते थे। तो उसमें आप ज्यादातर क्वेश्चन ये देखोगे ये फालतू के क्वेश्चन ही पूछते हैं, मिश्री में मिलाकर ले लिया या घी में मिलाकर ले लिया, नारियल पानी में मिलाकर ले लिया। बेसिकली इनका काम क्या होता है, कॉकटेल बनाकर फिरना। देखिए ऐसा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, एक सिंपल सी बात है।
एक कोई ऐसी चीज़ ले लो जो आपकी डाइट में रेगुलर ले पाए, जैसे कि केला हो गया, इन सब में ग्लूकोज आराम से होता है जो आपके इंसुलिन को स्पाइक कर देगा। अगर कम है, जैसे कि मान के चलो कई लोग बनाना नहीं खाते हैं तो ऊपर से एक दो ग्राम, दो तीन ग्राम शुगर खा लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी भी कह रहा हूँ दो तीन ग्राम शुगर से कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तब पड़ती है जब आप इन चीज़ों को ज़्यादा अमाउंट में लेने लगते हो, तो इनसे आपका इंसुलिन स्पाइक अच्छा खासा हो जाएगा और क्रिएटिन आपकी बॉडी अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगी, ठीक है। अब ये मिश्री वगैरह देखो मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि इन सब चीज़ों को आप देखो लंबे समय तक रेगुलर नहीं ले पाओगे। डाइट हमको वो लेना है जो लंबे समय तक ले सकें, क्योंकि डाइट का ये मतलब नहीं है कि ज्यादा से ज्यादा कॉम्प्लेक्स करना है चीजों को, नहीं, एक सिंपल रखना है और ज्यादा से ज्यादा उसमें न्यूट्रिशन होना चाहिए जो आपकी एक फिटनेस जर्नी में जो भी आपका गोल है उसमें आपकी चीजों को फुलफिल कर सके। बस इतना सा काम करना है, इससे ज्यादा दिमाग लगाओगे कुछ नहीं होगा। और हाँ, मैं बताना चाहता हूँ कि मेरी जिम में शाम के बैच में इवनिंग टाइम ऐसे बहुत से हजार आईक्यू वाले दिमाग वाले आते हैं बिगनर्स, जो डाइट को इतना ज्यादा जटिल कर देते हैं कि दो महीने बाद जिम छोड़ देते हैं। अभी बहुत से आते हैं मेरी ट्रेनिंग के अंदर, अगर उनको एक नॉर्मल डाइट चार्ट प्रोवाइड किया जाए और उसमें सब कुछ चीजें होंगी, अगर आप एक सही तरीके से देखोगे तो, लेकिन उन्हें वो इतना नॉर्मल लगता है कि भैया उसमें बाकी की चीजों को ऐड कर लेते हैं। अब इतनी ज्यादा कॉम्प्लेक्स डाइट बना ली है, उसके बाद उनका खर्चा भी बढ़ जाता है। अब कई लोग तो ऐसे होते हैं कि भैया नॉर्मल खर्चा कर रहे थे और जब उन्होंने इतना दिमाग चला लिया है, खर्चा बढ़ा लिया है, उसके बाद उनको डाइट बंद करना पड़ती है। माइंड का जो एक एकदम सेट लेवल होता है ना कि माइंड सेट करके नहीं जाते कि भैया हमें बॉडी बना ली है, वो बिगड़ चुका होता है और जिम छोड़ दी। सो इस तरीके से ये अपनी माइंड में एक भ्रम टाइप का चला के रखते हैं। तो ये सब ना करते हुए थोड़ा बात को सीरियसली लेना चाहिए। और हाँ, आप किसी से ट्रेनिंग ले रहे हो तो इसका मतलब ये है कि आपने ट्रेनिंग लेने का पैसा दिया है, ना कि दिमाग चलाने का। आप उसमें भी दिमाग चलाओगे तो कोई मतलब नहीं है। इससे बढ़िया आप वही पाँच सौ वाला काम करिए, एक आइसोलेट प्रोटीन लीजिए, और जिस तरीके से बताते हैं कि क्रिएटिन क्रिएटिन आजकल ज़्यादा मार्केटिंग हो रही है ना, वो भी ले सकते हो। और उसके बाद देखते हैं कि बिना गाइडेंस के आपकी बॉडी कितनी जल्दी बन जाती है। ओके, अब बात करते हैं हम अपने तीसरे क्वेश्चन के बारे में कि भाई मैं सुबह जिम करता हूं तो उसके थोड़ी देर बाद ही मुझे बहुत नींद आती है। देखिए इसके दो रीजन हो सकते हैं मेनली, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है। पहला सुनिए, एक तो आपने रात को नींद कम ली हो, तो सुबह आप जब भी वर्कआउट करोगे उसके बाद आपकी बॉडी थोड़ा सा डिस्चार्ज फील करेगी, उसको एक नैप तो देना ही पड़ेगा, तीस से पैंतालीस मिनट मैक्सिमम एक घंटा तक, इससे ज्यादा मत देना, प्रॉब्लम आएगी। उसके बाद then आप एक अच्छा खासा फ्रेश फील करोगे, और ये आपको अगर नींद आती है तो जरूर लेना है। अब यहाँ पर बहुत से लोग ये भी बोलेंगे कि भैया वर्कआउट के बाद हमें सीधा जॉब पे जाना पड़ता है या कोई वर्क करना पड़ता है, बिजनेस वगैरह जो भी है, तो स्टूडेंट होंगे तो वो कोचिंग की बोलेंगे और स्कूल वगैरह ये सब। देखिए इसके लिए एक और सॉल्यूशन ये है कि नहीं तो आप इवनिंग टाइम जिम कर सकते हो। अगर इवनिंग टाइम भी टाइम नहीं है तो आप सुबह कर रहे हो तो थोड़ा जल्दी करो, उसके बाद देन घर पे जाके अपना डाइट वगैरह लेके तो थोड़ा आराम करके एक छोटा सा नैप लेके अपने डे को रीस्टार्ट करना, ये सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है जहाँ तक मुझे आपके लिए लगता है। तो बाकी का मैं चाहता हूँ कि आप अपनी लाइफ को थोड़ा सा समझ के चलिए और उसमें देख के चलिए कि किस तरीके से सिचुएशन काम कर रही है, कि आफ्टर वर्कआउट मुझे सोना बेटर भी लग रहा है या नहीं। बेसिकली काम नहीं बिगड़ना चाहिए, जो आपके लिए मेन है। सो, ये थे तीनों क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा एक एक क्वेश्चंस का आंसर। और आपने जो मेरी इतनी देर तक बात सुनी, यहाँ तक वीडियो देखी, उसके लिए धन्यवाद।